जापा पड़ा है तब से आपके लगातार बयान आ रहे हैं मीडिया के उपर टीवी के उपर कि पीजैन पीजैन का कन्फ्यूजन हो गया जाना था उधर चले गए उधर तो कहीं ऐसा नहीं लगता है कि इससे और ज्यादा प्रेरित हो गया कि चलो अब उधरी चलते हैं भूल इस बार जूट के फूल को सबक सिखाने के का काम कन्नौज और प्रदेश के लोग करेंगे अकले जी भाजपा से सवाल सुचा गया कि आप लोग एलिगेशन लगा रहे हैं तो वो कहरें कि ये लोग जो एजन्सीज हैं उनकी सैंक्रिटी पे क्वेश्चन क्रेट कर रहे हैं पहला सवाल यह दूसरा है आपको क्यों लगता है एसर कि बार बार एजन्सीज को ऑपोज में लगता हुआ है जो सोना आया है वो किस रास्ते आया है वो तो किंड्री एजन्सी बता सकती है और ये सुचना किस ने दी है आप उनका खुद का एक्ट पढ़िए उनके विभाग का IT डिपार्टमेंट का क्या IT डिपार्टमेंट ने उन्हें सुचना दी कि समाज़ाद पार्टी से संबंद है तो वो हमें बताएं कि समाजवादी पार्टी से कैसे संबंद है और हम यह कहते हैं कि उनका सीडियार साफजनिक किया जाए जिस समय सीडियार साफजनिक को अगा पूरे देश और प्रदेश की जनता जाएगी कि आखिरकार किस से उनका संबंद है तो जो भार्टिय जन्ता पार्टी के लोग समाजवादी पार्टी से संब्ध बता रहे थे वो ये बताएं कि आधार क्या है जिसमें पढ़ान मंती से लेकर के देश के होम मिनिस्टर से लेकर के देश के उनके बड़े-बड़े मुख्यमंती से लेकर के और छोटे-छोटे नेता बी वो भी एही बात कह रहते हैं के इटर वैपारी समाजबादी इस पार्टी से जुड़ा हुआ है जब उने पता लग गया है उनकी बधनामी हो गई दूइया में देश में बधनामी हो गई इसलिए उन्हों ने खिसिया करके ये खिसिया को चाहपा मार रहा है कि कम से कम यहां था छापा मार क्रके बद neden आ हम कर रहा है सर एक ब समय क्योंकि अब कि चुनाव समय पे वनने चाहिए कि रोना गैड़ाई लाभर चुनाव कटा है कि अपको विशे पर कि समाँजवादी सरकार होती तो इत्री के वेपार का डंका दुनिया में बस था और इसे इनों समाजवादी पार्टी की सरकार में यहाँ पर पर्फीमिरी पार्फीमिरी म्यूजियम बन रहा था भादे चन्ता पार्टी को यह शिकाष है कि एत्र उनके नाम पे क्यों नहीं बनना है जो दुर्गंद फेलाते हों जिनें बद्भू पसंद हो उन पर क्यों कोई एत्र बनाएगा उन्हें शिकायत इसलिए है कि समाजवादी लोगों ने या समाजवादी पार्टी से जुड़ूए लोग कोई इनोविटिव काम क्यों कर रहे हैं कोई नया काम क्यों कर रहे हैं कोई पॉलिटिकल पार्टी पर इत्र कैसे बना सकता है इसलिए इत्र का इंकलाव होगा और 22 में बदलाव होगा इसलिए इत्र का इंकलाव होगा और 22 में बदलाव होगा अकलेश जी कल आपने प्रेस कॉंफेंस एनाउंस की और आज छापा पल गया तो इन दोनों की बीच में क्या रिलेशन है चल आपने प्रेस कॉंफेंस एनाउंस करी और आज पुछ पराज जेनर के घर पे छापा पल गया और सिटकनी लगा दी है भार्दी जंदा पार्टी के लिए अभी हाली में निसास समाज को धोका दे करके इन्होंने लग्रू बलाया और निसास समाज को ये बताया निसास के वर्ड मला बाथम और इन समाज के लोगों को बताया कि आपको आरच्षड मिलेगा आपको तो यह कहके गए कि आरच छडड नहीं तो बोट नहीं हम निसास समाज के लोगों को केवर्ट समाज के लोगों को बढ़ाई देना चाहते हैं कि ऐसे धूगे वाजों को आपने पहचान लिया और इस बारा आप जो नारा दे रहे हैं आरच छडड नहीं ज्यार और बुलंद क आप किन से एलाइंस करेंगे सर? ये चापे और बढ़ते जाएंगे इसलिए मैं लेशेर कमिसेंस से अपीब करूंगा कि अगर उनके कोड़ अप कर्डेट बी आता हो तो कि ये चापे चुनाओ के बाद मारे जाए जाए जितने च्छापे मारने हैं चुनाओ के मारने जाएं क्योंकि आज भाती जंता पार्टी के पास जो प्रफगेंडा मशीन है उसका मुकावला कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर सकती आज उन्हें ये बताना चीए कानपुर में कि इतने बड़े पैमाने पर रुपया मिला है तो नोट बंदी फेल हुई है के नहीं हुई है और भाती जंता पार्टी ये बताए जो बॉलोजर लेकर की घूमती है लखीमपुर में जिस तरीके से किसानों को कुछला गया था उनकी जीब से जान ले ली गई थी क्या वो लोग जेल जाएंगे के नहीं जाएंगे क्या उन लोगो सजा मिलेगी के नहीं मिलेगी और साथी साथ भाती जंता पार्टी ये भी बताए कि चुनाओ ऐसा डर्यू ये भाती जंता पार्टी चुनाओ से कि जो अधिकारी दो दिन बार रिटाइर होने वाला था जो अधिकारी दो दिन बार रिटाइर होने वाला था उस अधिकारी को चीफ सेकेर्टी बना दिया लखनों का और हमारे बाबा मुख्मंत्री सोते रहे जो चीफ सेकेर्टी बने हैं जिने दो दिन वा रिटायर होना था एक साल का एक्सेंशन हुआ बाबा मुख्यमंत्री सो रहे थे आप लड़ाई को क्यों बदलना चाहते हो ये च्छापा इसलिए पढ़ रहा है कि जगड़ा चला है दिल्ली और लखनू में क्योंकि लखनू वालों ने दिल्ली वालों को उपमुख्यमंत्री नहीं बनाया था याद कीजिए एक अधिकारी को पहले रिटायर कर दिया गया दो साल पहले और ये भरोसा दिलाया गया कि आप लखनू जाओगे तो उपमुख्यमंत्री बन जाओगे वो भागते रहे दोड़ते रहे एक कमरा मिला दूसरा बंगला मिला भठकते रहे लेकिन उन्हें मंत्री नहीं बनाये गया उन्हें कहीं कोड़े दान में फिक दिया गया और अब दिल्ली वालों का मौका था पहले दिल्ली वालों ने पैदल पैदल चलाया फिर उनकी फोटो खिचवाई दूसरी और फिर दिल्ली वालों ने जो अधिकारी रिटायर होने वाला था दो दिन बाद उसका एक्सेंशन दे दिया और एक्सेंशन दे करके उसे चीफ सेकेर्टी बना दिया बताओ ये ख़वर क्यों नहीं है इत्र के चापे से बड़ी ख़वर है कि जो अधिकारी दो दिन पहले रिटायर हो रहा था उसको एक साल के एक्सेंशन देकर के यूपी का चीफ सेकेर्टी और किसलिए क्योंकि यूपी में चुनाव है ये ख़वराई हुई है बार्दी जं से भीड़ाया थी जितनी इनके रत यात्रा में ने आपारी भी है आप कहीं चौमीन के ठेला लगा हो वहां जादे लोग दिखाई देंगे आपको इनकी यात्रा में ने दिखाई देंगे और एक समाजवारी रत देखो छे रतों पे भारी था इसलिए चापा पड़ाई